हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आज की वीडियो में मैं आप लोग के लिए Organisational leadership के MCQs क्वेश्चंस लेकर के आई हूँ। जो सिलेबस है आपका इसमें, तो इसमें ये चीज़ आपको दे बतानी है कि ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है या उसमें लीडरशिप किस तरह से होती है, किस तरह से मोटिवेशन दिया जाता है और मोटिवेशन की जो स्कीम्स हैं वो क्या होंगी, ये सारी चीज़ें हैं। परफॉर्मेंस अप्रेजल है, ये सब कुछ आ, आ जाता है Organisational leadership के अंदर। तो आइए इसको शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना है जल्दी से, और सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स से भी सब्सक्राइब करवाइए और वीडियो को शेयर करिए। आइए शुरू करते हैं। डैश उद्देश्यों के संतुलन को प्राप्त करने के लिए दी गई स्थिति में व्यक्तियों की प्रभावी प्रेरणा की प्रक्रिया है। Dash is a process of an effective motivation of individuals in a given situation to achieve a balance of objectives. Training, human relations, performance appraisal, none. तो क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि उद्देश्यों को संतुलन, जो उद्देश्य होते हैं किसी भी संगठन के, उसमें संतुलन लाने के लिए और जो व्यक्ति हैं उनमें प्रेरणा की प्रक्रिया को जगाने के लिए, यानी प्रेरित हो सकें, तो ऐसी प्रक्रिया होती है वो क्या कहलाती है? तो वो हो जाती है मानव संबंध, ह्यूमन रिलेशन। जब अच्छा ह्यूमन रिलेशन आपस में बने होते हैं तो क्या होगा, व्यक्तियों में आपस में एक दूसरे के साथ मिलकर कार्य करने की और जो संगठन है, ऑर्गेनाइजेशन है, उसके लक्ष्यों को, उसके उद्देश्यों को प्राप्त करने की क्या रहती है, प्रेरणा रहती है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश समूह उद्देश्यों के लिए स्वेच्छा से प्रयास करने के लिए लोगों को प्रभावित करने की गतिविधि है। Dash is the activity of influencing people to strive willingly for group objectives. Motivation, leadership, communication, all of these. तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि जो समूह उद्देश्य होते हैं, यानी कि समूह के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए जो व्यक्ति होंगे स्वेच्छा से कार्य करने के लिए प्रभावित हों या आपस में मिल करके कार्य करने के लिए प्रेरित हों, तो वो किसके माध्यम से हो सकता है, प्रेरणा के, नेतृत्व के, संचार के या फिर इन सभी से। तो वो होता है नेतृत्व के माध्यम से, लीडरशिप के माध्यम से। अगर हमारा लीडर अच्छा होता है, उसकी लीडरशिप अच्छी होती है, क्वालिटी ये जो लीडरशिप की है वो अच्छी है उसमें, तो क्या होगा कि जितना भी उसके जो ऑर्गेनाइजेशन में लोग काम कर रहे हैं वो उसके ही अनुसार कार्य करेंगे और आपस में उनमें क्या होगा, समन्वय रहेगा और एक ही गोल को अचीव करने के लिए वो कार्य करेंगी। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश अधीनस्थों से काम करवाने के लिए एक नेता के व्यवहार का पैटर्न है। Dash is pattern of behaviour of a leader to get the work done from subordinates. Decentralisation, leadership style, motivation pattern, coordination. तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि अधीनस्थों से जो सबऑर्डिनेट्स होते हैं उनसे काम करवाता है जो नेता, तो वो क्या है या किस तरह की उसकी जो है वो विशेषता है या उसका वो गुण है। विकेंद्रीकरण, नेतृत्व शैली, प्रेरणा पैटर्न या फिर समन्वय। तो हो जाता है नेतृत्व शैलियाँ। नेतृत्व शैलियाँ जो होती हैं उनके माध्यम से जो लीडरशिप स्टाइल्स होते हैं अलग अलग तरह के होते हैं, ऑटोक्रेटिक होते हैं, ब्यूरोक्रेटिक हैं, अलग अलग तरह के हैं, जिसमें कि क्या रहता है, यहीं पर जो ऑटोक्रेटिक हो जाता है तो उसमें रहता है अपने अनुसार ही सिर्फ कार्य कराता है, या फिर जो डेमोक्रेटिक होता है तो वहाँ पर जो भी अधीनस्थ होते हैं कार्य कर रहे हैं उनकी भी सलाह ली जाती है कोई भी डिसीज़न लेने के लिए, या उनको भी जो है इतना राइट्स दिए जाते हैं, जो अधिकार होते हैं उतने भी उनको भी दिए जाते हैं जिससे कि वो अपने अनुसार भी कार्य को कर सकें। तो अलग अलग तरह की शैलियाँ होती हैं, तो वो क्या हो जाएगा, नेतृत्व शैली जो होगी वो अधीनस्थों से काम कराने के लिए एक नेता के व्यवहार का पैटर्न है।
करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? Option B. नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश नेतृत्व शैली के तहत नेता अधीनस्थों से परामर्श किए बिना सभी निर्णय स्वयं लेता है। Under dash leadership style the leader makes all decision by himself without consulting the subordinates. Autocratic, participative, laissez faire, none. तो यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि अभी मैंने जैसे आपको बताया था कि नेतृत्व शैलियाँ होती हैं कई तरह की, जिनके तहत जो नेता होता है, जो लीडर होता है, वो अपने कार्य को करवाता है जो सबऑर्डिनेट्स होते हैं उनसे। तो वही मैंने आपको बताई थी कि ऑटोक्रेटिक होती है, पार्टिसिपेटिव हो जाएगी। यहाँ पर जैसे आपके ऑप्शंस दे रखे हैं, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन में पूछ रहा है कि अधीनस्थों से अपने काम करा रहा है, जो उसके सबऑर्डिनेट्स हैं उनसे काम करा रहा है, लेकिन उनसे किसी भी तरह की कोई भी सलाह वो नहीं ले रहा, कोई परामर्श नहीं ले रहा, उनसे कंसल्ट नहीं कर रहा, सिर्फ अपने अकॉर्डिंग ही वो कार्य को कर रहा है, तो वो क्या हो जाएगी? तो वो हो जाती है ऑटोक्रेटिक, यानी कि निरंकुश, अपने अनुसार कार्य करेगा, किसी और से उससे कोई भी सलाह नहीं लेगा, जो वो आदेश देगा, जो वो ऑर्डर देगा, बस उतना ही कार्य किया जाएगा। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? Option A. नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश नेतृत्व शैली के तहत अधीनस्थ निर्णय लेते हैं। Under dash leadership style subordinates make decisions. Laissez faire, participative, consultative, all of these. तो यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि ऐसे अभी आपने इससे पहले जो पढ़ी थी तो उसमें क्या था कि जो सबऑर्डिनेट्स थे उनसे कोई परामर्श नहीं लिया जा रहा था, लेकिन यहाँ पर क्या है कि जो अधीनस्थ हैं उनको निर्णय लेने के लिए राइट्स दिए गए हैं कि कोई भी अगर छोटी मोटी प्रॉब्लम्स आती हैं तो उस पर वो स्वयं से निर्णय ले सकते हैं। तो कौन सी शैली हो जाएगी? अहस्तक्षेप, सहभागी, सलाहकार या फिर ये सभी। तो वो हो जाती है अहस्तक्षेप, यानी कि लेजेसफेयर। यहाँ पर क्या रहता है कि जो नेतृत्व करता होता है, आप लोग को लग रहा होगा ये सहभागी है या सलाहकार, ऐसा नहीं है। हस्तक्षेप में ये रहता है कि जो लीडर होता है, जो नेता होता है, वो पूरी तरह से जो सबॉर्डिनेट्स होते हैं उनके पर काम को छोड़ देता है और वो कोई भी हस्तक्षेप बीच में नहीं करता कि वो कार्य अपने अनुसार अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। हाँ, जहाँ पर उसने देखेगा कि परामर्श की ज़रूरत है तो वो अपना ओपिनियन रख देता है कि हाँ इस तरह से कार्य को करिए या आप आसानी से कार्य कर सकते हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option A. अब आप लोग सोच रहे होंगे कि जो पार्टिसिपेटिव होती है वो क्या होगी, तो उसमें रहता है कि जो भी नेता होता है, लीडर होता है, वो उनको ही पार्टिसिपेट करने देता है, जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं उन सब में कि वो भी अपनी राय रख सकते हैं। और इसी तरह का कुछ हो जाता है जो कंसल्टेटिव होती है, वहाँ पर सहभागी में रहता है कि साथ मिलकर के निर्णय लेते हैं, और सलाहकार में सिर्फ वो परामर्श लेता है कि किस तरह से कार्य होगा, वो अपना एक ओपिनियन रखें जो उसके साथ काम करने वाले अधीनस्थ हैं, सबॉर्डिनेट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब्राहम मैस्लो की आवश्यकता पदानुक्रम सिद्धांत के अनुसार डैश स्तर को अन्य आवश्यकताओं से पहले संतुष्ट करने की आवश्यकता है। According to Abraham Maslow's need hierarchy theory dash level needs to be satisfied before other needs, lower, middle, higher, none. तो यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि जो अब्राहम मैस्लो की आपने जो आप पढ़ी होंगी मोटिवेशनल थ्योरीज पढ़ी होंगी, हर्ज़बर्ग की है, एक्स वाई विचारधारा मैकग्रेगर की है, और जो अब्राहम मास्लो की है, विक्टर ब्रूम की है, आपने पढ़ी होंगी वहाँ पर। तो या आपने प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट में पढ़ी होंगी ये थ्योरीज को, या ऑर्गेनाइजेशन में भी आपका चैप्टर है मोटिवेशन, तो उसमें भी आपने ये चीज़ें पढ़ी होंगी। तो इस थ्योरी में पूछ रहा है कि जो सबसे पहला स्तर है इसको संतुष्ट करना सबसे पहले इंपॉर्टेंट है, वो कौन सा हो जाएगा, तो वो हो जाता है निचला, लोअर। तो इसके पाँच स्तर हैं, आपको आपने पढ़ी होंगी तो आपको याद होगा कि इसके पांच लेवल हो जाते हैं।
पहली हो जाती है जीवन निर्वाह आवश्यकताएं, दूसरी हो जाती है सुरक्षा, स्थायित्व एवं निश्चितता आवश्यकताएं, तीसरा लेवल होता है सामाजिक आवश्यकताएं और चौथा होता है सम्मान एवं स्वाभिमान आवश्यकताएं और पांचवा हो जाएगा आत्मविकास आवश्यकताएं। पहली होती है कि बेसिक नीड्स सभी की होती है, आपको पता ही होगा, रोटी कपड़ा मकान नॉर्मल अपने बचपन से सुनी होगी ये चीज़, तो वो सबसे पहले इंपॉर्टेंट हो जाती है। फिर सुरक्षा हो, समाज में उसकी जो सामाजिक आवश्यकताएँ हैं, एक दूसरे के साथ मिलकर के रहना है, सम्मान मिले, उसके बाद उसका आत्मविकास हो, सेल्फ डेवलपमेंट हो। तो ये पाँच उन्होंने बताई थी जो एक एक के बाद एक एक स्टेप वाइज आती हैं। तो सबसे पहली पूरी होना कौन सी इंपॉर्टेंट है, जो जीवन निर्वाह की है, तो कौन सा हो जाएगा, सबसे नीचे वाला स्तर, निचला स्तर। आप ने देखा होगा कि एक पिरामिड सा रहता है इसमें, तो वही में सबसे जो पहला स्तर नीचे का आता है, लोअर वाला। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईआरजी थ्योरी का संबंध डैश संबद्धता और विकास से है। ERG theory stand for dash relatedness and growth. तो यहाँ पर आपको बताना है कि जो ईआरजी थ्योरी है, तो आपको पता ही होगा ईआरजी थ्योरी के बारे में, जो अब्राहम मास्लो की थ्योरी थी, तो उसी को ही ईआरजी सिद्धांत जो पदानुगत उन्होंने किया था, एक के बाद एक जो पिरामिड सा भी मैंने आप लोग को बताया है, तो उसे ईआरजी वाला भी बोलते हैं। तो उसमें इसको अगर जो है डिटेल में कहें तो ई फॉर हो जाता है एग्जिस्टेंस और आर फॉर हो जाता है रिलेटेडनेस और जी फॉर हो जाता है ग्रोथ। तो ये तीन चीज़ें आ जाती हैं। तो यहाँ पर आपसे आर फॉर रिलेटेडनेस दे रखा है, जी फॉर ग्रोथ भी दे रखा है, तो ई से क्या हो जाएगा, ई से हो जाता है एग्जिस्टेंस। तो यहाँ पर कंफ्यूज करने के लिए आपको ग्रोथ भी साथ में दे रखा है, तो कंफ्यूज आपको नहीं होना है। तो ई आर जी की फुल फॉर्म बस ध्यान में रखिएगा। तो ई फॉर क्या हो जाएगा, एग्जिस्टेंस यानी कि अस्तित्व। तो करेक्ट आंसर क्या है यहाँ पर होगा हमारा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थ्योरी एक्स कर्मचारियों के प्रति प्रबंधकों के डैश दृष्टिकोण को मानता है। Theory X assumes dash approaches of the managers towards employees, traditional, professional, general, none. तो यहाँ पर आपको बताना है जो थ्योरी एक्स है, तो आपको याद होगा मैकग्रेगर की जो थ्योरी थी, जो मोटिवेशन की, एक्स एंड वाई दो तरह की विचारधाराएं दी थी। जो एक्स थ्योरी थी वो कौन सी थी, वो ट्रेडिशनल अप्रोच थी, इनकी परंपरागत थी। इसमें उन्होंने कहा था कि जो व्यक्ति है वो कार्य नहीं करना चाहता, उसको डराना पड़ता है, धमकाना पड़ता है, तब वो कार्य को करता है, वो नॉर्मल कार्य को नहीं करना चाहता है। जो यहाँ पर जो एक्स थ्योरी है इनकी वो ट्रेडिशनल है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश एक सामान्य शब्द है जिसका उपयोग समग्र समूह संतुष्टि का वर्णन करने के लिए किया जाता है। Dash is a general term use to describe overall group satisfaction, job satisfaction, morale, general satisfaction, all of these. तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि कौन जो है वो एक सामान्य शब्द है और उसका यूज किस लिए किया जाता है, ये पूरे एक जो ग्रुप है उसके जो है संतुष्टि के लिए किया जाता है, तो वो हो जाएगा मनोबल यानी कि मोरल। मोरल क्या होता है, पूरे जो भी ग्रुप काम कर रहा है तो सबसे इम्पोर्टेंट होता है जो भी संस्था में कार्य कर रहे हैं उनका मोरल जो है वो ऊपर हो, ऊंचा हो, जिससे कि वो कार्य करने के लिए प्रेरित हो सकें, मोटिवेट हो सकें। दोनों शब्द थोड़े से आपस में मिलते जुलते भी हैं, लेकिन थोड़े से डिफर भी हैं, अलग भी हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकारी संगठनों में डैश प्रकार की नेतृत्व शैली का अधिकतर पालन किया जाता है। Dash type of leadership style is mostly followed in government organisation, autocratic, bureaucratic, democratic, all of these. तो आपको बताना है कि जो गवर्नमेंट्स ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, आप लोग को भी पता है कि किस तरह की शैली का यूज़ होता है। बहुत नाम हम लोगों ने सुना ही है कि नौकरशाही और लाल फीताशाही बहुत ज़्यादा जो है होती है। अफसरशाही भी जिसे बोला जाता है कि कार्य सही ढंग से होता नहीं है, अपने टाइम से सब आते हैं जाते हैं, कोई प्रॉपर जो है सही ढंग से कार्य नहीं हो पा रहा है। तो उसमें यहाँ पर जो सरकारी संगठनों में कौन सी शैली यूज़ हो रही है नेतृत्व की, वो हो जाती है नौकरशाही यानी कि ब्यूरोक्रेटिक। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश से नेतृत्व बढ़ता है। Dash is increasing leadership rapidly, strategy, command, control, getting others to follow. तो क्वेश्चन में पूछ रहा है कि जो लीडरशिप होती है, नेतृत्व होता है, वो कैसे तेज़ी से बढ़ता है। तो यहाँ पर जो है ना ही वो स्ट्रैटेजी से बढ़ेगा, ना ही कमांड से, और ना ही आप दूसरों पर नियंत्रण करके अब उसको अपने अनुसार कार्य कराने के लिए प्रेरित कर सकते हैं। एक अच्छा लीडर वही होता है जो लोगों को प्रभावित करता है, इफेक्ट करता है, ना कि डरा धमका करके कार्य कराता है। लोग उसको पसंद करते हैं, उसकी सोच सुनना पसंद करते हैं, उसकी अनुसार कार्य करना पसंद करते हैं, उसको फॉलो करना पसंद करते हैं, इसलिए उसके पीछे चलते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि वो कैसे कर अपने नेतृत्व को बढ़ा सकता है, दूसरों से अनुसरण करवा कर कि लोग उसको फॉलो करें, गेटिंग अदर्स टू फॉलो। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D, getting others to follow is increasing leadership rapidly. Next question है, नेतृत्व के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? Regarding leadership which statement is false. Leadership does not necessarily take place within a hierarchical structure of an organization. When people operate as leader, their role is always clearly established and defined. Not every leader is a manager, all of the above. तो आपको बताना है कि जो नेतृत्व है, लीडरशिप होती है, उसके बारे में इसमें से कौन सा कथन जो है वो गलत है। ध्यान दीजिएगा, असत्य पूछा है, फॉल्स पूछा है। नेतृत्व जरूरी नहीं कि किसी संगठन के पदानुक्रमित ढांचे के भीतर हो। जब लोग नेताओं के रूप में कार्य करते हैं तो उनकी भूमिका हमेशा स्पष्ट रूप से स्थापित और परिभाषित होती है। प्रत्येक नेता प्रबंधक नहीं होता है, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा कथन जो है इसमें से गलत है। तो यहाँ पर नेतृत्व जरूरी नहीं कि किसी संगठन के पदानुक्रमित ढांचे के भीतर हो, सही है। प्रत्येक नेता प्रबंधक नहीं होता, ये भी सही है। लीडर अलग होता है और जो प्रबंधक होता है वो अलग होता है। कुछ संस्थाओं में एक भी हो सकता है, अलग भी हो सकता है। उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर तो ऐसा नहीं है, कौन सा कथन आपका गलत हो जाएगा। जब लोग नेताओं के रूप में कार्य करते हैं तो उनकी भूमिका हमेशा स्पष्ट रूप से स्थापित और परिभाषित होती है, ऐसा नहीं है। अगर आप जो देखें, अपने स्कूल में ही देख लीजिएगा, अपने कॉलेज में देखिएगा, तो क्या होता है कि कोई एक बच्चा जो होता है वो ज़्यादा लीड कर लेता है, लेकिन जो यहाँ पर कोई ज़रूरी नहीं कि उसका नाम ही हमेशा क्लास का मॉनिटर ही हमेशा लीड करे, ऐसा तो ज़रूरी नहीं होता है ना। वो लीडरशिप की क्वालिटी तो किसी में भी हो सकती है और कोई भी व्यक्ति है उसको लीड कर सकता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? Option B.
ऑप्शन बी जो है वो कथन गलत है। जैसे कि गेम्स में ही होता है कि टीम का एक कैप्टन होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं होता है कि जब प्लेग्राउंड में मैच हो रहा हो तो वहाँ पर सिर्फ कैप्टन ही वही लीड कर पाएगा। हो सकता है कभी कोई दूसरा बैट्समैन है या दूसरा कोई प्लेयर है जो और अच्छा ज़्यादा उस टाइम पर स्ट्रैटेजी बना सकता है तो वो भी लीड कर सकता है। तो कैप्टनशिप क्वालिटी या उसकी लीडरशिप क्वालिटी किसी भी व्यक्ति में हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश नेतृत्व के अध्ययन के दृष्टिकोण हैं जो नेता के व्यक्तित्व पर जोर देते हैं। Dash are the approaches to the study of leadership which emphasise the personality of the leader. Contingency theories, group theories, trait theories, inspirational theories. तो यहाँ पर कुछ सिद्धांत दे रखे हैं, आपको बताना है कि कौन सा ऐसा सिद्धांत है जो नेतृत्व के अध्ययन के दृष्टिकोण है जो नेता के व्यक्तित्व पर जोर देता है कि नेता का जो व्यक्तित्व है वो किस तरह का होना चाहिए, तो वो हो जाता है विशेषता सिद्धांत, ट्रेट थ्योरीज की कौन कौन सी विशेषताएं एक नेता के अंतर्गत होनी चाहिए, ये बताता है कि उसकी पर्सनालिटी कैसी होगी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option C. नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति की प्रेरणा निम्नलिखित पर निर्भर करती है। An individual's motivation is dependent on. तो यहाँ पर आपको बताना है कि कोई व्यक्ति प्रेरित क्यों होगा, क्या किस लिए होगा, या उसकी प्रेरणा किस पर डिपेंड करती है, कि जो उसके जो गोल्स होते हैं या जो रिलेशनशिप है वो पूरी तरह से क्लियर हो कि जो लक्ष्य है उनके उसके साथ उसका क्या संबंध है या संबंध है या नहीं है पूरी तरह से। उसे ये चीज़ का पता होना चाहिए कि अगर वो प्रदर्शन को बेहतर करता है तो उसका जो बढ़ा हुआ प्रयास होगा वो सफल होगा, यानी कि अगर वो मोटिवेट होकर ढंग से कार्य कर रहा है तो उसके बदले में उसको कुछ मिलेगा, जब उसका प्रदर्शन जो होगा, जो उसकी परफॉर्मेंस है वो इफेक्टिव हो, या फिर आवश्यक दिशा, मार्गदर्शन, प्रशिक्षण और समर्थन उपलब्ध है। तो यहाँ पर एक व्यक्ति की प्रेरणा इस पर निर्भर करती है कि जो भी उसने एफर्ट्स किए होंगे या एफर्ट्स को अपने वो इंक्रीज़ कर रहा है और जो अचीवमेंट वो मिल रही है उसको, तो उससे उसकी जो परफॉर्मेंस निकल करके आ रही है वो सक्सेसफुल होगी और पॉजिटिव होगी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पर? Option B. नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अभिप्रेरणा का भाग नहीं है? Which is not the component of motivation. Needs, emotions, drives, incentives. तो आपको बताना है कि इसमें से कौन अभिप्रेरणा का भाग नहीं होता। आवश्यकताएं भी होती हैं, जब तक आवश्यकता नहीं होगी तब तक आप कुछ भी करने के लिए प्रेरित नहीं होंगे। इच्छा, इच्छा भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप कार्य करना चाहते हैं, आपके में सामर्थ्य, पोटेंशियल है, आप वो काम कर सकते हैं, लेकिन आपकी इच्छा भी होनी चाहिए, आपकी जो है इच्छा होनी चाहिए कि उस कार्य को आप करें। पुरस्कार, पुरस्कार बहुत इंपॉर्टेंट है। पुरस्कार मिलता है तो इंसान, व्यक्ति क्या होता है, अभिप्रेरित होता है, लेकिन जो भाव है, इमोशंस होते हैं, वो अभिप्रेरणा का भाग नहीं होंगे। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? Option B. नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश कर्मचारियों को उनके प्रदर्शन में भिन्नता के अनुसार दिया जाने वाले परिवर्तनीय पुरस्कार हैं। Dash are variable rewards granted to employees according to variations in their performance, remuneration, allowances, fringe benefits, incentives. तो आपको बताना है कि जो कर्मचारियों को उनकी परफॉर्मेंस, जब अच्छी वो परफॉर्मेंस कर रहे होते हैं तो उसके अकॉर्डिंग सारे कर्मचारी जो होते हैं अलग अलग उनको वो पुरस्कार दिया जाता है, तो वो क्या कहलाता है?
सैलरी जो होगी या जो वेजेस होती हैं, रेमुनरेशन होता है, सबका एक जैसा होता है, जो एक ही लेवल पे काम कर रहे हैं सबको एक जैसा दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर जो पूछा है जो उनको इसके एक्स्ट्रा मिलता है जो कि वेरिएबल होता है, चेंज हो सकता है, तो वो क्या कहलाएगा? पारिश्रमिक भत्ते, अनुषंगी लाभ या फिर प्रोत्साहन। तो वो हो जाता है प्रोत्साहन, इंसेंटिव्स कहलाता है। इंसेंटिव्स में क्या होगा, आपने पढ़ी होंगी इंसेंटिव स्कीम्स, टेलर की थी या फिर जो है हल्से की, रोवन की, आप लोगों ने पढ़ी होंगी। तो वहाँ पे क्या होता था कि एक स्टैंडर्ड जो वेजेस होती थी, स्टैंडर्ड मजदूरी सेट कर दी जाती थी, उसके बाद उसके अतिरिक्त जितना भी कार्य होता था तो उस कार्य के बदले में प्रीमियम होता था, या तो जो है वो डिसाइड करते थे कितने परसेंट जो मेन उसकी मजदूरी होगी उसका इतने परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा, कुछ ना कुछ डिसाइड होता था। अलग अलग जो उनके जो है भुगतान की पद्धतियाँ थीं। जो आपने मैनेजिंग ह्यूमन रिसोर्सेज या जो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट जो पढ़ी थी, इससे पहले जो अभी आप लोग का पेपर हुआ है उसमें आपने पढ़ा था, वही चीज़ यहाँ पर भी आएगी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इंसेंटिव्स। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश अच्छी तरह से परिभाषित बेंचमार्क के विरुद्ध किसी व्यक्ति के प्रदर्शन का एक वस्तुनिष्ठ मूल्यांकन है। Dash is an objective assessment of an individual's performance against well defined benchmark. Performance appraisal, HR planning, information for goal identification, none of the above. तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि कोई एक अच्छी तरह से कोई बेंचमार्क किसी चीज़ का सेट कर दिया गया है, अब कोई व्यक्ति जो प्रदर्शन कर रहा है, जो उसकी परफॉर्मेंस आ रही है, तो उसका क्या किया जा रहा है, मूल्यांकन किया जा रहा है, मूल्यांकन किया जा रहा है उसका, तो वो क्या कहलाता है, परफॉर्मेंस अप्रेजल कहलाता है, एचआर प्लानिंग होगा, इंफॉर्मेशन फॉर गोल आइडेंटिफिकेशन या फिर नन ऑफ द अबव। तो वो हो जाता है प्रदर्शन मूल्यांकन, परफॉर्मेंस अप्रेजल। ये भी आप लोगों ने मैनेजिंग ह्यूमन रिसोर्सेज में पढ़ा था कि जो परफॉर्मेंस अप्रेजल होता है क्या होता है, किस तरह का होता है, तो वो प्रदर्शन मूल्यांकन है कि किस तरह से वो कार्य कर रहा है, कैसे हम जो है मूल्यांकन करेंगे। जो एक बेंचमार्क हमने सेट कर रखा था कि इतना कार्य इस तरह से कर लेना चाहिए उस व्यक्ति को, वो उतना कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है, तो वो हो जाता है उसका प्रदर्शन मूल्यांकन। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निष्पादन मूल्यांकन से क्या जुड़ा है? What is linked with performance appraisal? Job design, development, job analysis, none of the above. तो आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो परफॉर्मेंस अप्रेजल होता है वो किस चीज़ से जुड़ा होता है, या जो हम करते हैं परफॉर्मेंस अप्रेजल तो किसके माध्यम से करते हैं, या कौन सी चीज़ उसको आसान बना देती है। जॉब डिज़ाइन, विकास, कार्य विश्लेषण उपरोक्त में से कोई नहीं। तो वो हो जाती है जॉब एनालिसिस। जब हम जॉब एनालिसिस करते हैं तो हमारे लिए परफॉर्मेंस अप्रेजल करना क्या होता है, ईजी रहता है। क्यों? क्योंकि हमें पता होता है कि जो कार्य, जिस कार्य के परफॉर्मेंस का हम अप्रेजल कर रहे हैं, मूल्यांकन कर रहे हैं, उसमें क्या क्या चीज़ें उसे करनी थी, क्या योग्यताएँ चाहिए थी। तो आपको याद होगा मैंने आप लोग को वहाँ पर जब पढ़ाया था जॉब एनालिसिस के बारे में तो बताया था कि इसमें दो चीज़ें आती हैं। तो मुझे कमेंट करके बताइए कि जॉब एनालिसिस में कौन सी दो चीज़ें आती थी जो मैंने वहाँ पर आप लोग को पढ़ाई थी जब आप लोगों को मैं ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के लेक्चर्स पढ़ा रही थी, तो मुझे कमेंट करिएगा। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, जॉब एनालिसिस।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वैकल्पिक शब्द प्रदर्शन मूल्यांकन के लिए प्रयोग किया जाता है? Which of the following is an alternate term used for performance appraisal? Quality and quantity of output, job knowledge, employee assessment, none of the above. तो जो आपका प्रदर्शन मूल्यांकन है, परफॉर्मेंस अप्रेजल है, इसके लिए कौन सा और शब्द यूज़ किया जाता है? उत्पादन की गुणवत्ता और मात्रा, कार्य का ज्ञान, कर्मचारी मूल्यांकन, उपरोक्त में से कोई नहीं। वो हो जाता है कर्मचारी मूल्यांकन, यानी कि जो कर्मचारी का मूल्यांकन ही हम कर रहे हैं, मतलब वही है कि उसके प्रदर्शन का भी मूल्यांकन कर रहे हैं। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option C. नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्मचारी मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य इनमें से कौन सा है? Which of this is the main purpose of employee assessment? Making correct decisions to effect promotions based on competence and performance, establish job expectations, none of the above. तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है जो कर्मचारी मूल्यांकन किया जाता है तो उसका क्या ऑब्जेक्टिव होता है, क्या गोल होता है, क्या पर्पस होता है, किस उद्देश्य से किया जाता है? सही निर्णय लेने के लिए, क्षमता और प्रदर्शन के आधार पर पदोन्नति को प्रभावित करने के लिए, नौकरी की उम्मीदें स्थापित करने के लिए, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो किस लिए किया जाता है? उसके जो, जो भी कर्मचारी है, एम्प्लॉय है, उसकी क्षमता और उसके प्रदर्शन के आधार पर उसका परफॉर्मेंस को देखा जा सके और उसको प्रमोशन दिया जा सके। प्रमोशन, डिमोशन या फिर ट्रांसफ़र कुछ भी हो सकता है, उसके लिए किया जाता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश समूह प्रयासों के माध्यम से लक्ष्यों को पूरा करने के लिए सामाजिक आविष्कार है। Dash are social inventions for accomplishing goals through group efforts, management, organisation, leadership, behaviour. तो आपको बताना है कि समूह प्रयासों की, जहाँ पर भी समूह की बात आ रही है कि सामूहिक रूप से प्रयास किया जा रहा है और किसी लक्ष्य को पूरा किया जा रहा है, तो वहाँ पर क्या हो जाता है, वहाँ सीधे से आ जाता है ऑर्गेनाइजेशन, संगठन। संगठन की जो डिफिनेशन होती है, ऑर्गेनाइजेशन की जो डिफिनेशन होती है, वही होती है कि जो व्यक्तियों का एक समूह है जो कि किसी एक उद्देश्य के लिए मिलकर के कार्य कर रहा है, तो वो हो जाता है ऑर्गेनाइजेशन। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगठन के बीच संबंध स्थापित करता है। Organisation establishes relationship between people work and resources, customer work and resources, people work and management, customer work and management. यहाँ पर आपको बताना है कि जो संगठन है वो किसके बीच संबंध को स्थापित करता है। लोग काम और संसाधन, ग्राहक काम और संसाधन, लोग काम और प्रबंधन, ग्राहक काम और प्रबंधन। तो संगठन में जो मेन चीज़ किसी भी बिजनेस को चलाने के लिए आवश्यकता होती है, सबसे पहले पीपल चाहिए होते हैं, ह्यूमन रिसोर्स चाहिए होता है, कोई वर्क होना चाहिए जिस पर कार्य किया जा रहा है, और तीसरी चीज़ संसाधन हो जाते हैं। संसाधन में आपके पूंजी संसाधन आ जाते हैं, श्रमिक है, भूमि है, जो पांच तरह के आपके जो होते हैं प्रोडक्शन के जो साधन होंगे वो, वो सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी। तो यहाँ पर जो मेन तीन चीज़ें हैं, पीपल वर्क एंड रिसोर्सेज। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Option A. People work and resources के बीच ही क्या होता है, कोऑर्डिनेशन और रिलेशनशिप अच्छे से डेवलप करता है, वो हो जाता है ऑर्गेनाइजेशन, संगठन। करेक्ट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगठन की एक प्रक्रिया है। Organisation is a process of identifying and grouping of work to be perform, defining and delegating the responsibility and authority, both A and B, none of the above. तो यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है जो संगठन होता है वो किस चीज़ की एक प्रक्रिया है? ये प्रदर्शन किए जाने वाले कार्यों की पहचान और उसका सामूहिकरण करना, जिम्मेदारी और अधिकार को परिभाषित करना और सौंपना, ए और बी दोनों। तो यहाँ पर जो आप लोगों का संगठन की जो प्रक्रिया होती है उसमें ये दोनों ही काम किए जाते हैं। आइडेंटिफाई भी किया जाता है और ग्रुप भी बनाया जाता है और साथ ही डिफाइन भी किया जाता है। जो अथॉरिटीज़ होती हैं और जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उनको डिफाइन भी किया जाता है और डेलीगेट भी किया जाता है। जैसे कि आप भारार्पण कहा कहते हैं कि जो जो अधिकार होते हैं उनका भारार्पण करना, एक से दूसरे व्यक्ति को देना और जो है जो कर्तव्य हैं या फिर जो उत्तरदायित्व हैं, ये सब चीज़ें। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा? Option C, both A and B. Next question है, निम्नलिखित संगठन का सिद्धांत नहीं है। The following is not a principle of organisation. Principle of exception, principle of balance, principle of complicity, principle of coordination. तो आपसे पूछ रहा है जो संगठन है उसका कौन सा सिद्धांत इसमें से नहीं है? अपवाद का सिद्धांत, संतुलन का सिद्धांत, जटिलता का सिद्धांत या फिर समन्वय का सिद्धांत। तो यहाँ पर जो संगठन का सिद्धांत नहीं होगा वो हो जाता है जटिलता का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ कॉम्प्लिसिटी। बाकी तीनों क्या है? संगठन के सिद्धांत हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option C. नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगठनात्मक सामाजिकरण में शामिल है। Organisational socialisation includes developing competencies, developing organisational values, developing social and working relationship, all of the above. तो यहाँ पर क्वेश्चन है पूछ रहा है जो संगठनात्मक सामाजिकरण होता है तो उसमें कौन सी चीज़ें आती हैं? दक्षताओं का विकास करना, संगठनात्मक मूल्यों का विकास करना, सामाजिक और कामकाजी संबंध विकसित करना, उपरोक्त सभी। तो जब समाज की बात आ रही है और संगठन की बात आ रही है, तो जब सामाजिकरण हो रहा है किसी संगठन में तो वहाँ पर क्या होता है कि जो लोग आपस में कार्य कर रहे हैं उनके बीच में संबंध हो, यानी समाज में और जो काम हो किया जा रहा है वर्क में और सोशल, जो दोनों चीज़ें हैं उनको कंबाइन किया जाए, उनके बीच में एक रिलेशनशिप हो। इसीलिए एक ऑर्गेनाइजेशन जो होती है उसके कुछ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी होती हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? वो हो जाएगा ऑप्शन सी। तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे। कुछ आपके क्वेश्चंस इसी तरह के ही होंगे एग्जाम्स में या इससे जुड़े हुए होंगे, एग्जैक्टली ऐसे ही हो ज़रूरी नहीं है, इस तरह के भी हो सकते हैं या कुछ जो है ऊपर नीचे चेंजेस भी हो सकते हैं। तो कॉन्सेप्ट को समझिएगा, उसी के अकॉर्डिंग आपके क्वेश्चंस आएंगे। इसका सिलेबस मैं अलग से जो शॉर्ट्स की वीडियो में अपलोड कर दूंगी, तो आप लोग देख लीजिएगा कि उसमें कौन कौन सी चीज़ें आपको पढ़नी है। जो आप लोग पहले पढ़ चुके हैं वही चीज़ें हैं, बस उसमें थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, एक बार उसको रिवाइज़ कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा और कोई क्वेश्चन हो कमेंट कर दीजिएगा, और सब्सक्राइब नहीं किया है अगर तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और फ्रेंड्स से भी सब्सक्राइब करवा दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.